नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजन तिवारी और आप देख रहे हैं jyotishmantraa। आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप गूगल फॉर्म में किस प्रकार से टाइम सेट कर सकते हैं। यानी कि अगर आप अपने बच्चों का एग्ज़ाम लेना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप वो टाइम लिमिट सेट हो जाए, यानी कि इतने ड्यूरेशन में आपका स्टूडेंट उस फॉर्म को सबमिट कर दे, तो इसके लिए आपको टाइम सेट करना पड़ेगा। तो मैं आज यही आपको इसमें बताने वाला हूँ कि टाइम किस प्रकार से सेट करते हैं गूगल फॉर्म्स में। इसके लिए आप अपने गूगल क्रोम पे जाएंगे और यहाँ लिखेंगे आप गूगल फॉर्म्स। ये देखिए गूगल फॉर्म्स आ चुका है, इसको हम क्लिक करेंगे। ये देखिए, इसके बाद आप यहाँ पे देखिए सेकंड नंबर पे लिखा Google forms free online survey, इसको आप क्लिक करेंगे। पर्सनल वाले पे जाएंगे। ये देखिए इस समय गूगल फॉर्म ओपन हो चुका है, लेकिन मैं आपको यहाँ कहना चाहता हूँ कि आप पहले अपने मोबाइल व्यू से आप लैपटॉप व्यू पे जाइए या डेस्कटॉप व्यू पे जाइए। तो यहाँ पे राइट हैंड टॉप के ऊपर 3 डॉट दिख रही है, उसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप साइट आ रहा है, इसको आप क्लिक कर देंगे तो अब आपका मोबाइल डेस्कटॉप की तरह बिहेव करेगा। इसमें आप क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ देखिए ऊपर की तरफ यहाँ लिखा है टेम्पलेट्स गैलरी, आप इसके ऊपर जाएंगे तो यहाँ बहुत सारी गैलरी खुल जाएगी आपके। तो ये आप नीचे देखिए, नीचे आपको लिखा है एजुकेशन और ब्लैंक क्विज, तो आप इसको क्लिक करेंगे। यहाँ से आप अपना पूरा क्वेश्चन पेपर बना सकते हैं, लेकिन अभी हम क्वेश्चन पेपर बनाना नहीं बल्कि हम टाइम सेट करना सीख रहे हैं। तो आप इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, देखिए राइट हैंड टॉप के ऊपर जाएंगे तो आपको यहाँ सेंड के जस्ट बाजू में 3 डॉट दिखेगी, तो आप 3 डॉट को क्लिक करेंगे। देखिए नीचे सेकंड नंबर पर एड ऑन लिखा, उसको क्लिक करेंगे हम। कि इतनी सारी एड ऑन सर्विस यहाँ पे आ चुकी है, लेकिन हमें सारी तो नहीं चाहिए, हमें सिर्फ चाहिए कि हम कौन सी timer वाली। तो देखिए यहाँ पे लिखा है फॉर्म्स timer, इसको हम इसके बाद देखिए नीचे एक प्लस का साइन बन रहा है यहाँ पे, उस प्लस के साइन को हम क्लिक कर देंगे। ओके, जैसे हम प्लस के साइन को क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे इंस्टॉल लिखा हुआ आ रहा है। ये देखिए हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आप। यहाँ पर आपसे वो गूगल अकाउंट से एक्सेस मांग रहा है, तो आप उसे एक्सेस दे देंगे। इसकी देखिए ये विंडो आई आपके सामने। अब इसमें सबसे नीचे जाके देखेंगे अलाउ, इसको अलाउ कर देंगे आप। यहाँ देखिए आपसे फॉर्म लिमिटर जो है आपसे टाइप पूछ रहा है कि किस टाइप की आपको लिमिट चाहिए। तो यहाँ पे देखिए आप जैसे क्लिक करेंगे इसको 2 टाइप की लिमिट आई है, एक तो डेट एंड टाइम और एक है नंबर ऑफ फॉर्म्स रिस्पॉन्सेस, कि एक बार में स्टूडेंट कितने फॉर्म को रिस्पॉन्स कर सकता है। एक तो ये है और एक डेट और टाइम की। हम डेट और टाइम को क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है सेलेक्ट डेट, आप इसको क्लिक करेंगे हम सेलेक्ट डेट को, तो आप डेट जो भी आपको डालना है डेट डाल सकते हैं। जैसे मैंने डेट डाल दी है यहाँ पे 11। इसके बाद आप जाएंगे फिर वापस वहीं पे और बगल में लिखा है सेलेक्ट टाइम, तो टाइम पे जाएंगे। एक तरफ आवर्स लिखा है और एक तरफ मिनट्स लिखे हैं। आप जो भी टाइम डालना चाहते हो डाल सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे 10 डाल दिया।
10 AM, okay, और मिनट में डाल देता हूँ 15, ओके, और यहाँ पे लिख कर देता हूँ सेट, नीचे सेट का ऑप्शन आ रहा है तो सेट कर देता हूँ। इसके बाद सेव एंड इनेबल लिखा है तो मैं सेव एंड इनेबल पे क्लिक कर देता हूँ। चलिए सेव एंड इनेबल हो चुका है ये। देखिए इस तरह से यहाँ पर ये फॉर्म में आपके पास टाइम लिमिटर आ चुका है। ये सबसे ऊपर जो दिख रहा है वो आपको टाइम लिमिटर दिख रहा है। जब भी आप नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन पेपर बनाएंगे तो आपको इतनी प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट इस आइकन पे जाएंगे और इस आइकन को जैसे हम प्रेस करते हैं, देखिए ये आ गया टाइम लिमिटर। इसको आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आ गया सेट टाइम। आप सेट टाइम को क्लिक करेंगे और देखिए फिर से वही विंडो आपके पास खुल गई। यहाँ से सिर्फ आपको डेट और टाइम डालना है। इस तरह से आप बार बार जब भी क्वेश्चन पेपर लेंगे तब आप यहाँ से टाइम सेट कर सकते हो, कितनी देर का टाइम, कब से कब तक आपको ये टाइम रखना है। ये टाइम लिमिटर ये शो करता है कि इस टाइम के बाद कोई भी रिस्पांस नहीं लिया जाएंगे, यानी मतलब अगर इस टाइम के बाद किसी बच्चे ने क्वेश्चन पेपर को सबमिट किया तो वो एक्सेप्ट नहीं होगा। ये मतलब है इस टाइम लिमिटर का। आशा करता हूँ कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotishmantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।